पर्यटकों की नाव पलटने का एक मामला सामने आया और इसमें अब मरने वालों की संख्या बढ़कर 22 हो चुकी है। आपको बता दें कि तनूर में पलटी थी ये नाव जिसमें 40 लोग सवार थे। रेस्क्यू ऑपरेशन अब भी जारी है। मृतकों के परिजनों को दो दो लाख रुपए मुआवजा देने का ऐलान खुद pm modi ने किया। केरल के तनूर के पास ये भीषण हादसा हुआ। यहाँ एक नाव पलट गई जिसमें 40 लोग सवार थे और इस पूरे हादसे में अब मरने वालों की संख्या 22 हो चुकी है, जिसमें ज्यादातर बच्चे सवार थे। ये सभी बच्चे स्कूल की छुट्टियाँ होने के बाद छुट्टियों का मजा लेने के लिए यहाँ पहुँचे थे, नाव में सवार थे। अचानक नाव पलट गई जिसकी वजह से कई लोगों की जान चली गई और कई लोग घायल हैं। रेस्क्यू ऑपरेशन अब भी जारी है। चूँकि माना जा रहा है कि पीड़ित नाव के नीचे फंसे हुए हैं, उन्हें बाहर निकालने की कोशिश जारी है। नाव किस वजह से पलटी ये अब तक साफ नहीं हो पाया, लेकिन पुलिस जाँच पड़ताल कर रही है। सीएम खुद घटनास्थल पहुँचे। उन्होंने कहा कि आज के उनके तमाम कार्यक्रम रद्द हैं। अधिकारियों को निर्देश दिए गए हैं कि वो पल-पल की अपडेट देते रहें। इसी के साथ ही तस्वीरें आप देख रहे हैं, हेलीकॉप्टर के जरिए रेस्क्यू ऑपरेशन किया जा रहा है और साथ ही ये नाव किस वजह से पलटी इसकी पड़ताल भी पुलिस कर रही है। फिलहाल वहाँ पर एनडीआरएफ की टीम मौजूद है जो रेस्क्यू ऑपरेशन में जुटी हुई है। अब भी कई लोगों के नाव के नीचे फंसे होने की आशंका है। और ज्यादा जानकारी के लिए हमारे संवाददाता ऋषभ हमारे साथ सीधे जुड़ चुके हैं। ऋषभ, सबसे पहले आपसे यही समझना चाहेंगे कि रेस्क्यू ऑपरेशन कहाँ तक पहुँचा, फिलहाल वहाँ पर किस तरह की स्थिति?
देखिए मोनिका, अभी भी रेस्क्यू ऑपरेशन जारी है क्योंकि अब जो एनडीआरएफ की भी टीम आ चुकी है, उसके बाद जो वाटरप्रूफ कैमरा है उससे भी पूरा रेस्क्यू ऑपरेशन देखा जा रहा है कि नीचे कौन फंसे हुए हैं, किस तरीके का। सबसे बड़ी बात कि जो किनारे पे था, जहाँ पे बोट को जाना था, जहाँ पे उस नाव को जाना था, उस नाव वहाँ से मात्र 300 मीटर दूर ही ये पूरा घटना हुआ है। उसके बाद मैं आपको बता दूँ कि अब 21 से बढ़ के 22 लोगों की मौतें हो चुकी है। उसके साथ साथ 6 लोग अभी भी क्रिटिकल सिचुएशन में है, काफी गंभीर हालत में है, जिन्हें अस्पताल में भर्ती कराया गया है।
हम्म।
और इनमें से अधिकतर लोग जो हैं वो बच्चे हैं। ये Tourist Boat था, ये टूरिस्ट का नाव था, ये उसमें अचानक से बच्चे वहां पे सवार होते हैं।
हम्म।
और सबसे बड़ी बात जो Bharat Express अपने दर्शकों को बता रहा है कि उसमें से 40 जो थे वो टिकटधारी थे, जिनके पास टिकट था। अभी तक ये अनुमान नहीं लगाया जा रहा है कि क्या उनसे भी ज्यादा थे, क्योंकि 40 के पास टिकट था और उससे भी ज्यादा बताया जा रहा है, सूत्रों के हवाले से खबर है कि उससे भी ज्यादा लोग उस पर सवार थे।
हम्म। हम्म।
तो आखिरकार कितने लोग थे अभी तक इसकी पुष्टि नहीं हो पा रही है, कितने लोग अंदर हैं, अभी भी ऑपरेशन जारी है।
हम्म।
उसके बाद बताया जा रहा है कि क्षमता जो जो स्ट्रेंथ थी बोट की, उस स्ट्रेंथ से दोगुना लोग उस पर सवार थे। उसके साथ ही दो गुना से डेढ़ गुना लोग वहां पे सवार थे।
हम्म।
उसके साथ जितना स्ट्रेंथ था उस बोट का। उसके बाद आपको मैं बता दूं, ये एक बार की लापरवाही नहीं है। छह बजे के बाद वहां पे हमेशा जब वहाँ के लोकलों से Bharat Express की टीम ने बात की तो वो बताए कि छः बजे के बाद हमेशा वहाँ पे ऐसे ही ओवरलोडेड करके, क्योंकि प्रशासन छः बजे के बाद उतनी मुस्तैदी से वहाँ पे काम नहीं करती है, तो उससे मद्देनज़र देखते हुए जो भी ये लापरवाह लोग थे, जो भी बोट के ओनर थे, जो भी बोट पे चला रहे थे, जो भी नाव चला रहे थे, उन्होंने छः बजे के बाद हमेशा ओवर लोड करके यात्रियों को ले जा रहे थे।
हम्म। हम्म।
उसके बाद कहीं ना कहीं आप देख सकते हैं कि कितना बड़ा हादसा हुआ है, नंबर और भी बढ़ सकते हैं, जो भी डेथ टोल हैं और भी बढ़ सकते हैं, मृतकों की संख्या और भी बढ़ सकती है, क्योंकि कहीं ना कहीं बहुत लोग अभी भी क्रिटिकल, बहुत लोग फंसे हुए हैं और अभी भी नाव को वहां से हटा नहीं पाया है।
हम्म।
तो आप देखिए, क्योंकि डबल डेकर डबल डेकर नाव बताया जा रहा है, जब डबल डेकर नाव था तो वहां पे कम से कम भारी भरकम नाव होगा और उसे हटाने में ये मद्देनजर देखा जा रहा है, क्योंकि वो समुद्र तट के आसपास में है तो कहीं ना कहीं गहराई बहुत है, तो इसे हटाने में थोड़ी मुश्किलें हो रही है।
हम्म। हम्म। बिल्कुल। हम्म।
लेकिन एनडीआरएफ की टीम और वहाँ के फायर ब्रिगेड की टीम से लेके आपको मैं बता दूं कि सारी जो भी वहाँ की प्रशासन है या फिर लोकल जो भी है वहाँ के, या फिर मछुआरे बोल दे, सभी एक्टिव होके सभी लगे हुए हैं कि कैसे भी करके लोगों को निकाल ले, किन्हीं किन कोई वहाँ पे अगर फंसे हो, उनकी सांसें चल रही हो, उन्हें बचाने की कोशिश किया जाए। और कैमरा से लेके जितने भी टेक्नोलॉजी से लेस जो भी सामान है उनके साथ साथ काम कर रहे हैं पूरे एनडीआरएफ की टीम।
हम्म।
मोनिका।
ऋषभ, आपने जो इंफॉर्मेशन दी ये वाकई बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जैसा आपने बताया कि क्षमता से कहीं ज्यादा लोग थे, ऐसे में अब बहुत सवाल खड़े होते हैं, क्या कुछ एक्शन लिया जाएगा सरकार की तरफ से, क्योंकि इस तरह का मामला सामने आया, अब भी जो मृतकों की संख्या है वो बढ़ सकती है, क्योंकि रेस्क्यू ऑपरेशन जारी है, कई लोगों के फंसे होने की अब भी आशंका है।
जी बिल्कुल, मृतकों की संख्या बढ़ सकती है और कहीं ना कहीं एक्शन ले लिया गया। जो भी ओनर थे वहाँ के, जो भी उस जगह के या फिर वो उस जगह को जो ठेकेदार थे और वहाँ पे जो नाव चला रहा था।
हम्म।
और सबसे बड़ी बात यह है कि सुरक्षा का कोई भी उपकरण नहीं था। कभी भी आप भी या कोई भी अगर बोटिंग करता है तो आप देखते होंगे उसके साथ सुरक्षा का उपकरण दिया जाता है, उसे एक बैग पहनाया जाता है, जिस बैग के कारण वो कम से कम तैरने में, तैरने में समर्थ होता है।
हम्म। हम्म। बिल्कुल।
तो वो नहीं होना कहीं ना कहीं सबसे बड़ा सवाल है, निशान खड़ा करता है। और इतनी गहराई थी वहां पे, उसके बाद सुरक्षा का उपकरण नहीं, और बच्चे थे, मासूम बच्चे वहां पे टूरि, टूरिस्ट बन के गए तो वहां पे, क्योंकि टूरिज्म के प्लेस है kerala, एक टूरिस्ट का बहुत बड़ा गढ़ माना जाता है, तो वहां पे खेल, वहां पे मतलब घूमने गए थे और घूमते घूमने में गए होते।
हम्म। हम्म।
और उन्होंने बता दूं कि सूत्रों के हवाले से ये भी खबर है कि उन्होंने पूछा भी था, सवाल भी खड़े किए थे कि आपके पास सुरक्षा उपकरण कहाँ है, आप हम लोग को क्यों नहीं, तो उन्होंने बोला कि ऐसा कुछ नहीं है, हम लोग हमेशा ऐसा करते।
हम्म।
तो कहीं ना कहीं लापरवाही हुई है और ये एक दिन नहीं आ, हमेशा होती है, लेकिन ये लापरवाही आज आ, इस मोड़ पे आ गई, क्योंकि आज नहीं तो कल ऐसा होना था, क्योंकि लापरवाही अगर करेंगे तो इस तरीके का अंजाम होगा और जिसके कारण सरकार जो वहां की वो भी काफी सख्त रुख अपनाने के पीछे लगी हुई है।
वाकई ऋषभ, इस बात को समझना होगा, क्योंकि लापरवाही एक जगह।